नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे वास्तुशास्त्र के अनुसार हमारा शयन कक्ष हमारे घर का महत्वपूर्ण अंग होता है। शयन कक्ष में कौन सी चीजें रखनी चाहिए और कौन सी नहीं, इसके बारे में हमें वास्तुशास्त्र में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। कई बार हम गलती से हमारे शयन कक्ष में चित्र विचित्र प्रकार की तस्वीरें लगा देते हैं या कुछ ऐसी चीजें हमारे तकिए के नीचे या हमारे बेड के पास रख देते हैं, जिससे नकारात्मक ऊर्जा का संचार हमारे घर में होने लगता है और इसका असर हमारे जीवन पर भी पड़ता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार हमें सोते समय हमारे पास कुछ चीजें भूल से भी नहीं रखनी चाहिए। और यदि आप चाहते हैं कि आपके शयन कक्ष से नकारात्मक ऊर्जा दूर रहे और सदा ही सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहे, तो आप सोते समय अपने तकिए के नीचे इनमें से कोई भी एक चीज अवश्य रखें। इन चीजों को तकिए के नीचे रखकर सोने से इसका सकारात्मक असर हमारे जीवन पर पड़ता है और घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। खासकर महिलाओं को सोते समय अपने तकिए के नीचे इनमें से कोई भी एक चीज रखनी चाहिए, जिससे maa lakshmi की कृपा उन पर बरसती है और घर से दरिद्रता दूर होने लगती है। दिखने में तकिया भले ही एक मामूली सी चीज हो, लेकिन कोई भी मामूली चीज इतनी भी आम नहीं होती। वह कहावत तो आपने सुनी होगी कि व्यक्ति चाहे कितना भी अमीर क्यों न हो जाए, उसे सोने के लिए एक मामूली से तकिए की आवश्यकता होती है। आप भी तकिए का सही उपयोग करके रातों रात अपना भाग्य चमका सकते हैं। आज हम आपको उस चीज के बारे में बताएंगे जो हमें तकिए के नीचे रखकर अवश्य सोना चाहिए, जिससे हमारा भाग्य चमक सकता है। तो चलिए बिना देरी किए जान लेते हैं कि हमें तकिए के नीचे कौन सी चीजें रखकर सोना चाहिए। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सके। साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें। पहली चीज, तुलसी का पत्ता। तुलसी हमारे धर्म में सबसे पवित्र मानी जाती है। कहते हैं कि तुलसी की पूजा करने से ही आपके सारे कष्टों का निवारण हो सकता है। लेकिन रात को सोते समय तकिए के नीचे तुलसी का पत्ता रखने से आपको काफी फायदा हो सकता है। दरअसल रात को सोते समय तकिए के नीचे तुलसी के तीन चार पत्ते रखने से सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है। इतना ही नहीं, अगर तुलसी के पत्ते को सुबह उठकर खाते हैं तो इससे नकारात्मक ऊर्जा आपसे अपने आप दूर हो जाएगी। इससे आपको कोई बीमारी भी नहीं होगी। लेकिन याद रखें, तुलसी के पत्ते शाम के समय ना तोड़े। ऐसा करने से आप पाप के भागीदार बन सकते हैं। हिंदू धर्म में शाम के समय तुलसी के पत्ते तोड़ना सबसे बड़ा अपराध माना गया है। ऐसा करने से आपके जीवन में बुरे समय की शुरुआत हो सकती है। इसलिए सुबह ही तुलसी के पत्ते तोड़कर आप रात को सोते समय अपने तकिए के नीचे रखें। दूसरी चीज है मोरपंख।
सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति के लिए और कामयाबी पाने के लिए आप अपने तकिए के नीचे एक मोर पंख अवश्य रखें। इसका असर काफी लाभदायी सिद्ध होता है। कुछ लोग मोर पंख को अपनी किताबों के अंदर रखते हैं। ऐसा करना उनके लिए काफी लकी होता है। तकिए के नीचे मोर पंख रखकर सोने से व्यक्ति की कुंडली में लगे सभी दोष धीरे धीरे समाप्त होने लगते हैं। दोष खत्म होने से व्यक्ति का भाग्य पूरी तरह से उसका साथ देने लगता है। दुर्घटना से बचने के लिए भी मोर पंख काफी लाभदायक होता है। जब सुबह आप उठे तो तकिए के नीचे रखे मोर पंख के दर्शन अवश्य करें। ऐसा करना काफी शुभ होता है। तीसरी चीज है रुपए का सिक्का। रात को सोते समय अपने तकिए के नीचे एक रुपए का सिक्का अवश्य रखें और सुबह उठकर यही सिक्का किसी गरीब को दान करने से आपकी सभी परेशानियां समाप्त हो सकती है। ऐसा करीब एक महीने तक करने से व्यक्ति के सभी दोष कम होने लगते हैं और उसका भाग्य चमकने लगता है। रात को तकिए के नीचे सिक्का रखने से पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता है, जो आपकी कुंडली का भाग्य भी बदल सकती है। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा ठीक से ना हो तो इस स्थिति में आप तकिए के नीचे चांदी का सिक्का जरूर रखें। वही मंगल दोष को दूर करने के लिए सोने चांदी से बने आभूषण अपने पास अवश्य रखने चाहिए। चौथी चीज, धार्मिक वस्तु। कोई भी धार्मिक वस्तु व्यक्ति के भाग्य को पलटने में सबसे लाभदायक साबित होती है। वही तकिए के नीचे धार्मिक वस्तु रखने से व्यक्ति का भाग्य प्रबल होता है और किसी भी तरह का भय उसको नहीं सताता और कामयाबी के शिखर पर वह जल्दी ही पहुंच जाता है। इसलिए आप अपने तकिए के नीचे धार्मिक चीजें अवश्य रखें, जैसे कि कोई यंत्र, ओम का चिन्ह या अन्य कोई धार्मिक वस्तु। पांचवी चीज है लोहे की चाबी। लोहे की चाबी भी आपके लिए आपकी समस्याओं को खत्म करने का सबसे बड़ा हथियार साबित हो सकती है। अगर आपका समय अच्छा नहीं चलता है और मन में तरह तरह के ख्याल आते हैं या किसी भी कारण से आपको नींद आने में समस्या आती है तो आप लोहे की चाबी या चाहे तो लोहे से बनी कोई छोटी चीज अपने तकिए के नीचे अवश्य रखें। ऐसा करने से राहु केतु का बुरा प्रभाव दूर होने लगता है और नकारात्मकता व्यक्ति को छू भी नहीं पाती है। इसके अलावा शनि, राहु और केतु की दशा में यह उपाय काफी लाभप्रद होता है। अगर अन्य उपाय की बात करें तो तकिए के नीचे लहसुन रखकर भी आप सो सकते हैं। लहसुन रखना भी आपके लिए काफी लाभदायक सिद्ध हो सकता है, क्योंकि लहसुन को भी सौभाग्य का प्रतीक माना गया है। तो दोस्तों, ये थी वह चीजें जिन्हें takiye ke niche रखकर सोने से मनुष्य का भाग्य बदल जाता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें, कमेंट में जय maa lakshmi अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।